Hello friends, welcome back to my channel. आज हम कर रहे हैं क्लास टू का EVS का चैप्टर नंबर टू है ये सेमेस्टर टू की बुक से उसको। ओके, सो सेमेस्टर टू में ये यहाँ पर जो मेरे पास में बुक है उसमें चैप्टर टू पर है ये ट्रेवल एंड कम्युनिकेट। आपके पास में कोई और बुक हो सकती है तो ये चैप्टर किसी और नंबर पर हो सकता है। सो स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं आपको हर बार बोलती हूँ ना कि EVS की जो बुक है छोटे बच्चों के लिए इतनी अच्छी है कि इसमें एक स्टोरी बिल्ड की जाती है स्टार्टिंग में, जिससे कि बच्चों को थोड़ा सा इंटरेस्ट आए। सो, देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पे पापा what is the moving on the rope between the two mountains. Okay, यहाँ पे जो गर्ल है ये कौन है, ये साइना है। तो ये अपने पापा से पूछ रही है, पापा what is the moving, क्या हिल रहा है या क्या मूव हो रहा है, ठीक है, ऑन द रोप, रोप पर क्या मूव हो रहा है, बिटवीन द टू माउंटेन्स, यानी कि दो जो ये माउंटेन्स हैं इन पे ये क्या चीज़ है जो मूव हो रही है, ठीक है। तो इसके जो पापा हैं वो उसको क्या आंसर देते हैं, this is a cable car, यह एक केबल कार है, ठीक है, तार वाली जो कार होती है वो। It is a special vehicle used as a means of transport. Okay, it is a special vehicle, ये एक स्पेशल, एक अलग तरीके का व्हीकल होता है जिसको हम transport के साधन के रूप में यूज करते हैं, ठीक है। अब हम मेन जो हमारा चैप्टर है उसके पॉइंट्स पर आ जाते हैं। Means of transport. So this is a very important point कि meansoftransport क्या होते हैं। meansoftransport यानी कि ट्रांसपोर्ट के साधन जो है वो क्या होते हैं, ट्रांसपोर्ट के साधन क्या होते हैं। ट्रांसपोर्ट क्या होता है, यातायात, या फिर एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए जिन जिन साधनों की हमें ज़रूरत पड़ती है वो क्या होते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं। So we use different vehicles, we use, हम यूज़ करते हैं डिफरेंट यानी कि भिन्न प्रकार के या अलग अलग तरीके के व्हीकल्स यानी कि वाहन, टू ट्रेवल, यात्रा करने के लिए, बाय रोड, रोड से यात्रा करने के लिए हम अलग अलग प्रकार के वाहन को यूज़ करते हैं। Rail, air and water. Okay, road से हम जा सकते हैं, हम रेल से जा सकते हैं, एयर से भी जा सकते हैं हम, और वाटर में भी जा सकते हैं। उसके लिए हम अलग अलग प्रकार के जो ट्रैवल के हमारे व्हीकल्स होते हैं उनको यूज़ करते हैं। These are called means of transport. These are called, इनके, इनको बुलाते हैं हम, क्या बुलाते हैं ना, meansoftransport यानी कि यातायात के साधन, ठीक है। सिंपल हो गया ना, इजी समझ में आ रहा होगा आपको। अब देखते हैं हम road transport. Road transport क्या क्या होते हैं। We use road transport like motor vehicles. We use, हम यूज करते हैं road transport, रोड पर चलने वाले ट्रांसपोर्ट यानी कि यातायात के साधन, लाइक जैसे कि मोटर व्हीकल्स, साइकिल और साइकिल रिक्शा टू ट्रेवल। हम साइकिल रिक्शा को, मोटरसाइकिल को, बाइक को, ट्रक को, इनको सबको यूज़ करते हैं ना बाय रोड। ये सब क्या होता है, ये रोड पे चलते हैं, ये रोड पे चलने वाले हमारे साधन होते हैं। Motor vehicles have engines that use petrol और डीजल। मोटर व्हीकल्स जो होते हैं इनको हम मोटर व्हीकल्स कहते हैं, ठीक है। तो इनके अंदर क्या है, इनके अंदर इंजन होता है जो पेट्रोल और डीजल से चलता है। सो रोड पे चलने वाले देखिए हमारे पास में कितने सारे व्हीकल्स हो गए।
कार हो गई हमारे पास में जो कि रोड पे चलती है, साइकिल हो गई, ट्रक हो गया, बस हो गई, मोटरसाइकिल हो गई, रिक्शा हो गया और ऑटो रिक्शा हो गया। ये सब क्या है? ये सब रोड पे चलते हैं। अब देखिए ये येलो लाइन के अंदर हमें कुछ दिया हुआ है ना, इसको थोड़ा ध्यान से पढ़ते हैं। A cart is a vehicle with two or four wheels. It is pulled by animals like ox, camel, horse and bullock to carry load. Some carts also carry people. तो देखिए इस तरीके के जो कार्ट्स होते हैं ना, ये आपने पहले पुरानी जो मूवीज होती थी उनमें देखते थे ना हम, छोटे छोटे से जो पुरानी मूवीज होती थी उनके अंदर कि कोई भी एक एनिमल है, वो ऑक्स भी हो सकता है, कैमल हो सकता है, हॉर्स हो सकता है, बुलक हो सकता है। सो वो लोड खींच करके लेकर के जाता है, ठीक है। अगर आप कभी किसी गांव में भी जाते हैं तो आप वहाँ पर भी अभी इसको देख सकते हैं। आप जैसे किसी सिटीज एरिया में रहते हैं तो वहाँ पे आपको ये बहुत कम देखने को मिलेगा, बट अगर आप किसी गाँव में जाओगे तो आपको ये वहाँ पे ज़रूर देखने को मिलेगा, है ना। Some carts also carry people, और कुछ कार्ट्स जो हैं वो ऐसे भी होते हैं जो लोगों को लेकर के जाते हैं। जैसे कि अगर आप कभी कोलकाता साइड गए होंगे ना, तो वहाँ पे आदमी खींचते हैं, इस तरीके की गाड़ी बना करके ना आदमी खींचते हैं, लोगों को बिठा करके लेकर के जाते हैं एज अ रिक्शे के तौर पे। इस तरीके का वो होता है, बट उसमें पहिए सिर्फ पीछे होते हैं, आगे की तरफ आदमी होता है और वो खींच के लेकर के जाता है, ठीक है। समझ में आ रहा है ना आपको, ईजी हो रहा है। अब देखिए, अब हम देख लेते हैं थोड़ा सा रेल ट्रांसपोर्ट। रेल ट्रांसपोर्ट में क्या होता है, rails move on, sorry trains move on rails. Train जो होती है वो रेल के ऊपर मूव करती है। रेल क्या होती है, ये रेल के जो ट्रैक्स बने हुए होते हैं ना, ये रेल होती है, इसको हम रेल बोलते हैं, ठीक है। और ट्रेन हैज एन इंजन, एक ट्रेन जो होती है उसका एक इंजन होता है, एंड मैनी कोचेज, और उसके बहुत सारे कोचेज होते हैं। कोचेज मीन्स बहुत सारे अलग अलग डिब्बे होते हैं जिसको हम कंपार्टमेंट भी बोलते हैं, ठीक है। अलग अलग डिब्बे होते हैं ना, अलग अलग डिब्बों में हम जाते हैं क्योंकि रेल बहुत बड़ी होती है। So engine, it's in its engine run on electricity. जो उसका इंजन होता है वो किस पे चलता है, वो इलेक्ट्रिसिटी से चलता है, यानी कि वो uh, बिजली से चलता है, ठीक है। कोयल और डीजल, वो कोयल यानी कि कोयल मीन्स होता है कोयला, कोयला और डीजल से चलता है। Passenger trains carry people, passenger train जो होती हैं वो कैरी करती हैं पीपल्स को, यानी कि लोगों को, from one place to another place. वो लोगों को लेकर के जाती है वन प्लेस, एक जगह से दूसरी जगह पर, ठीक है। गुड्स ट्रेन कैरी गुड्स, और कुछ जो ट्रेन्स होती हैं वो कुछ सामा, सामान को ले जाने वाली होती है, तो वो एक उन ट्रेन्स को हम गुड ट्रेन्स बोलते हैं और वो सामान को दूसरी जगह पर पहुंचाती हैं, ठीक है। इजी हो गया। अब देखते हैं हम water transport. Water transport क्या होता है? We use water transport to cross sea, ocean, lake, canal और रिवर। Water transport को हम यूज करते हैं क्या, हम क्या क्रॉस करने के लिए, क्रॉस करना मतलब पार करना, ठीक है, एक तरीके से क्रॉस करना मीन्स पार करना। जैसे कि सी होता है, सी को अगर हमें पार करना है, ओशन को हमें पार करना है, लेक को हमें पार करना है, कैनल को हमें पार करना है, रिवर को हमें पार करना है, तो हम यूज़ करते हैं किस किस चीज़ का, लाइक सेल बोट और शिप। ठीक है, शिप को हम यूज़ करते हैं वहाँ एक जगह से दूसरी जगह जाने में वाटर के अंदर, क्योंकि वाटर के अंदर तो ट्रेन भी नहीं चलेगी, बस भी नहीं चलेगी, है ना, वो सब क्या हो जाएगा, वो सब डूब जाएँगे, सिंक हो जाएँगे। So cargo ships carry heavy loads. जो कार्गो शिप्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो जो बहुत ज़्यादा वजन होता है ना, जिसमें बहुत ज़्यादा वजन वाला जो सामान होता है वो कार्गो शिप्स कैरी करते हैं। और ship, steamer, boat and sail boats are meansoftransports, water transports. और ये जो है कार्गो शिप, शिप और steamer, boat and sail boat are meansoftransport. ये meansoftransport होते हैं water transport के लिए। ठीक है, सबमरीन्स भी होती हैं। Submarines are used by soldiers to travel under water. और जो सबमरीन्स होती हैं वो आपने मूवी भी देखी होगी ना, आजकल एक दो मूवी आई हुई है इतनी अच्छी वाली, उनमें आपने देखा होगा सबमरीन्स जो होती है वो वाटर के अंदर मूव करती हैं। तो वो जो हमारे सोल्जर्स होते हैं, जो हमारे सैनिक होते हैं, उनको वो ट्रेवल करवाती हैं वाटर के अंदर। अब हम देखते हैं air transport. Okay, air transport क्या होते हैं? So we use aeroplanes and helicopters to travel by air. Okay, जब हमें एयर से यानी कि हवाई यात्रा करनी होती है तो हम क्या यूज़ करते हैं, हम एरोप्लेन और हेलीकॉप्टर को यूज़ करते हैं। They are the fastest meansoftransport. They are the यानी कि वे हैं फास्टेस्ट यानी कि सबसे तेज चलने वाले यात्रा के साधन। कौन होते हैं वो? एरोप्लेन और helicopter. We can reach far off countries in a few hours in them. Okay, we can reach, हम पहुँच सकते हैं फार ऑफ कंट्रीज। हमारा जो देश है, एक देश से दूसरे देश में हम बहुत ही कम समय में, फ्यू आवर्स यानी कि बहुत कम समय में हम सॉरी एक कंट्री से दूसरी कंट्री पहुँच सकते हैं। किसकी हेल्प से? air transport की हेल्प से। और air transport में हम क्या यूज करते हैं? एरोप्लेन्स एंड हेलीकॉप्टर्स। ठीक है, दे ऑल्सो कैरी गुड्स, और ये कुछ सामान भी ले जाते हैं। गुड्स मीन्स होता है सामान ले जाना। ठीक है, जो भी लगेज वगैरह होता है ना, वो उसको भी कैरी करते हैं, उसको भी एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते हैं। सो देखिए, यहाँ तक का इस चैप्टर को हम कंप्लीट करेंगे, क्योंकि आगे अगर मैं करूँगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और जिसमें communication वाला चैप्टर है इसको हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर भी कंप्लीट कर सकते हैं, बट यस आई थिंक चलिए इसी में हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा special vehicles. So special vehicles क्या होते हैं? हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था। स्पेशल व्हीकल्स क्या होते हैं? केबल कार, क्योंकि उसको क्या करते हैं हम, उसको हम हर जगह यूज़ नहीं कर सकते, उसको कहीं स्पेशल जगह पर ही हम यूज़ करते हैं। सो रीड करते हैं पहले। Here are some vehicles which are used for special purpose. यहाँ पे जो है कुछ ऐसे व्हीकल्स दिए हुए हैं जिन्हें हम स्पेशल पर्पज के लिए यूज करते हैं। A fine.
A fire engine carries equipments for firefighters to put out fire. Fire engine carries करते हैं, वो क्या करते हैं, वो जो इक्विपमेंट्स मतलब वो कुछ ऐसे सामान होते हैं जो फायर फाइटर्स के काम आते हैं। तो ये जो गाड़ी होती है ये क्या करती है, वो उनको ही कैरी करती है। और an ambulance take sick और injured people to a hospital. और जो एम्बुलेंस होती है, आपने देखा ना, एम्बुलेंस के अंदर कोई नॉर्मल पीपल थोड़े ना जाते, जो सिर्फ बीमार होते हैं या जिनके चोट लग गई होती है उनको ट्रेवल करवाया जाता है उसमें, यानी कि उनको हॉस्पिटल तक पहुंचाया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, हॉट एयर बलून और cable car. So a cable car is a pulled by a moving metal rope. एक केबल कार जो होती है वो खींची जाती है, पुल्ड यानी कि खींचा जाता है किससे, मेटल रोप से। It carries passenger up and down a mountain. और ये पैसेंजर्स जो होते हैं उनको कैरी करती है माउंटेन्स जो होते हैं पहाड़ों से ऊपर और नीचे की तरफ, है ना। तो इसकी हेल्प से ही लोगों को ऊपर और नीचे किया जाता है केबल कार्स के। और हॉट एयर बलून जो होता है वो कहता है hot air balloon is a large balloon filled with hot air that rises in the air. तो जो हॉट एयर बलून होता है वो क्या होता है, उसको जो है उसको फिल किया जाता है हॉट एयर से। सो वो एयर की हेल्प से ही वो ऊपर उठता है, राइजेस यानी कि वो ऊपर उठता है। It has a basket to carry passenger. और इसकी जो एक बास्केट होती है, जो आप नीचे देख रहे हैं ना ये वाली, ये एक बास्केट होती है, इसके अंदर पैसेंजर्स रहते हैं, इसके अंदर बहुत सारे लोग आ जाते हैं। It is used for fun. इसको हम फन के लिए, सिर्फ मज़े के लिए यूज़ करते हैं, not for transport. इसको हम ट्रांसपोर्ट के लिए यूज़ नहीं करते, ओनली मज़े के लिए करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे देखिए कुछ स्पेशल नंबर्स हमें दिए गए हैं ना कि अगर हमें कभी भी कोई भी इमरजेंसी होती है तो हमें पुलिस को कॉल करना है तो 100 पे, 100 पे हम कॉल करेंगे। अगर कहीं पे फायर हो जाती है, कहीं पे आग लग जाती है तो हम वहाँ पर 101 को डायल करते हैं। और हमें जब एम्बुलेंस की ज़रूरत होती है, जब कोई सिक होता है या किसी की बहुत ज़्यादा कोई एक्सीडेंट हो जाता है, तब हमें एम्बुलेंस को कॉल करना है तो हम 102 पे कॉल करेंगे। अब देखते हैं इसके अंदर छोटा सा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रह गया है, वो है means of communication. So we speak, write and use signs and sounds to share ideas और informations and informations with each other. हम बोलते हैं, लिखते हैं, अपने साइन मतलब क्या, इशारे एक तरीके से, और अपनी आवाज़ को बताते हैं, अपने जो आइडियाज़ होते हैं, जो हमारे विचार होते हैं, जो हमारी इन्फॉर्मेशन होती है दूसरों को बताने के लिए। So these are means of communication. ये जो है मीन्स ऑफ communication होते हैं। मीन्स ऑफ communication, communication means जब हमें अपने मन की बात किसी को बतानी है तो हम कैसे बताते हैं, बोल के बताते हैं ना, लिया लिख के बताएंगे, या जैसे कि अब इस बुक के अंदर क्या लिखा हुआ है तो ये हमें कैसे पता चल रहा है, ये बुक बोल तो नहीं रही ना, तो हम क्या कर रहे हैं, हम इसको पढ़ रहे हैं, है ना, तभी तो हमें पता चल रहा है कि इसके अंदर क्या है, तो इसमें लिखा हुआ है। सो इसी तरीके से हम अपने मन की जो भी बातें होती हैं वो बोल करके या लिख करके लोगों को बताते हैं या इशारों में बताते हैं।